आप सभी को जय श्री राम, जय बालाजी सरकार। तो आज सुनाते हैं hanuman ji ke chamatkar की एक सच्ची घटना। वैसे तो भगवान के चमत्कार जो हैं वो पल पल होते हैं और ये एक भक्त को ही महसूस हो सकते हैं और किसी और को नहीं। भगवान अपने भक्तों के लिए कितने चमत्कार करते हैं, उनको कभी हारने नहीं देते। लेकिन उसके लिए आपको भगवान के ऊपर विश्वास होना चाहिए, अटूट श्रद्धा होनी चाहिए, इतना होना चाहिए कि नहीं अब जो है वो उनके वाले हैं, वो ही सहारा है, वही सब कुछ करेंगे। अगर हमारे अंदर ये विश्वास है ना तो हम हर मुसीबत से, हर परेशानी से निकल सकते हैं और भगवान हमारा जैसा हम चाहें वैसे साथ देते हैं, वैसी कृपा करते हैं। क्योंकि बोलते तो हम हैं लेकिन करते वो हैं, और करेंगे वो तो जो करेंगे सब अच्छा करेंगे, इतना विश्वास होना चाहिए। अगर इतना विश्वास एक भक्त के ऊपर है अपने भगवान पर तो वो कभी हारता नहीं है और उसकी जय होनी पक्का है, वो कभी पराजय नहीं हो सकता। तो सुनाते हैं एक सच्ची घटना। तो एक पंडित जी थे जो रामायण जी की कथा सुना रहे थे। जो लोग वहाँ कथा सुनने के लिए आते थे वो आनंद विभोर होकर जाते थे। बहुत अच्छी पंडित जी कथा सुनाया करते थे। तो एक बार क्या हुआ कि उसी कथा को सुनने एक वकील साहब भी आते थे। वो रोज़ कथा सुनने आते थे और उनको, वकील साहब को उनकी कथा बहुत अच्छी भी लगती थी। लेकिन एक दिन क्या हुआ कि वकील तो थे ही, तर्कशील तो होते ही हैं वकील, तो तर्कशीलता हावी हो गई उनके ऊपर। उन्हें लगा कि महाराज जी रोज़ कथा सुनाते हैं और कथा सुनाने से पहले कहते हैं आइए हनुमंत जी विराजिए, क्योंकि कोई भी कथावाचक होता है अगर वो राम कथा कह रहे हैं तो वो हनुमान जी को, श्री राम जी को पहले विराजित करेंगे, फिर कथा कहना शुरू करेंगे। कृष्ण कथा कह रहे हैं तो कान्हा जी को, लड्डू गोपाल को विराजित करेंगे, फिर कथा करेंगे। तो उनको लगा कि एक आसन दिए हैं हनुमान जी के लिए, एक गद्दी है और उसमें उसमें वो बुलाते हैं तो क्या सही में हनुमान जी आते होंगे। ये तर्कशील था, मतलब ये एक तर्क था उनके मन में और ये वो पंडित जी से जानना चाहते थे। तो एक दिन क्या हुआ कि वकील साहब ने कहा, पंडित जी से पूछ ही लिया कि महाराज जी आप रामायण की कथा बहुत अच्छे से कहते हैं और हमें आपकी कथा में बड़ा आनंद भी आता है, परंतु आप जो गद्दी प्रतिदिन हनुमान जी को देते हैं, क्या हनुमान जी सचमुच उस पर विराजते हैं? तो पंडित जी ने कहा, हाँ, यह मेरा व्यक्तिगत विश्वास है कि राम कथा हो रही हो तो हनुमान जी अवश्य पधारते हैं, वहाँ पे आते हैं।
तो वकील साहब पर तर्कशीलता हावी थी ही और वो वकील साहब भी थे। वकील साहब ने कहा, महाराज जी ऐसे बात नहीं बनेगी, हनुमान जी यहाँ आते हैं, इसका कोई प्रमाण दीजिए आप। आपको कुछ ऐसा करके दिखाना चाहिए कि हनुमान जी आपकी कथा सुनने यहाँ आते हैं। महाराज जी ने वकील साहब को बहुत समझाया कि भैया भगवान के प्रति आस्था को किसी सबूत की कसौटी पर नहीं कसना चाहिए, यह तो भक्त और भगवान के बीच का प्रेम रस है, व्यक्तिगत श्रद्धा है। आप कहो तो मैं कल से प्रवचन करना बंद कर देता हूँ, या फिर आप कथा में आना छोड़ दो, दो में से एक काम कर लो। लेकिन वकील नहीं माने, वो कह, कहते ही रहे कि आप कई दिनों से दावा करते आ रहे हैं, यह बात और स्थानों पर भी कहते होंगे, इसलिए महाराज आपको तो साबित करना ही होगा कि हनुमान जी कथा सुनने आते हैं। इस तरह दोनों के बीच वाद विवाद होता रहा और मौखिक संघर्ष बढ़ता रहा। मतलब बात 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 में कहीं कोई कुछ तर्क करें, कोई कुछ तर्क करें, दोनों पंडित और पंडित जी और वकील साहब। अंत में हारकर पंडित जी को कहना ही पड़ा, हनुमान जी हैं या नहीं इसका सबूत कल दूंगा मैं, जब कल कथा शुरू होगी तब प्रयोग करूंगा। जिस गद्दी पर हनुमान जी को विराजित होने को कहता हूँ, आज आप उस गद्दी को अपने घर ले जाना, कल आते समय उस गद्दी को अपने साथ लेते आना, और फिर मैं कल गद्दी यहीं रखूँगा। सभी दिनों की भांति मैं कथा से पहले हनुमान जी को बुलाऊंगा और फिर जैसे मैं रोज़ कथा करता हूँ ना वैसे ही करूँगा और रोज़ की तरह ही हनुमान जी को बुलाऊंगा, और फिर उसके बाद आप गद्दी को ऊंचा उठाना। यदि आपने गद्दी ऊंची कर दी तो समझना जा, समझ जाना कि हनुमान जी नहीं हैं। तो वकील भी इस कसौटी के लिए तैयार हो गया, उनको लगा कि अरे ये तो बहुत आसान बात है। उसके बाद क्या हुआ कि पंडित जी ने कहा, हम दोनों में से जो पराजित होगा वह क्या करेगा, इसका निर्णय भी कर लेते हैं अब लगे हाथ, यह तो सत्य की परीक्षा है, पंडित जी ने कहा। तो वकील साहब ने कहा, यदि मैं गद्दी ऊंची ना कर सका तो वकालत छोड़कर आपसे दीक्षा ले लूँगा, और यदि आप पराजित हो गए तो क्या करोगे बताओ। तो इस पर पंडित जी ने कहा, मैं कथा वाचन छोड़कर आपके ऑफिस में चपरासी बन जाऊंगा। अगले दिन क्या था, अब कथा पंडाल में भारी भीड़ जमा हो गई। जो लोग रोजाना कथा सुनने नहीं आते थे वो विश्वास की परीक्षा देखने के लिए आए। काफ़ी भीड़ हो गई और सारा पंडाल भर गया। श्रद्धा और विश्वास का जश्न जो था। पंडित जी महाराज को और वकील साहब दोनों कथा पंडाल में पधारे। गद्दी रखी गई। पंडित जी ने सजल नेत्रों से मंगलाचरण किया और फिर बोले, आइए हनुमंत जी विराजिए। ऐसा बोलते ही पंडित जी के नेत्र सजल हो गए, मतलब सजल हो गए, आंखों में आंसू बहने लगे। मन ही मन पंडित जी बोले, प्रभु आज मेरा प्रश्न नहीं है बल्कि रघुकुल रीति की परंपरा का सवाल है। आज मुझे हारने न, नहीं देना मालिक। मैं तो एक साधारण मनुष्यजन हूँ, मेरी भक्ति और आस्था की लाज आपके हाथों में है, आप मेरी लाज रखना। इतना बोलकर पंडित जी ने फिर वकील साहब को निमंत्रण दिया गया, आइए और गद्दी ऊंची कीजिए वकील साहब, आ जाइए। और पंडित जी हाथ जोड़कर बस भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं और उनको विश्वास है इतना कि नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, मतलब जो मैं कहा हूँ वही होगा, भगवान है। आज कसौटी पर कसना था, कसौटी पर उतरना था उनको। लोगों की आंखें जम गईं। वकील साहब खड़े हुए, उन्होंने गद्दी उठाने के उठाने के लिए हाथ उठाया पर गद्दी को स्पर्श भी ना कर सके। जो भी कारण रहा हो, पता नहीं किस वजह से क्या ऐसा हो रहा था कि वो गद्दी उठाने की बात तो दूर, गद्दी को छू भी नहीं पा रहे थे। इतनी प्रयास किया वकील साहब ने, लेकिन गद्दी उठा भी नहीं पाए, छू भी नहीं पाए, ऐसे हो रहा था।
वकील साहब पसीने से तरबतर हो गए। वकील साहब पंडित जी महाराज के चरणों में गिर पड़े और बोले, महाराज गद्दी उठाना तो दूर, मुझे नहीं मालूम कि क्यों मेरा हाथ भी गद्दी तक नहीं पहुंच पा रहा था। इतना बोलकर वकील साहब ने कहा, अतः मैं अपनी हार स्वीकार करता हूँ। अब कहते हैं कि श्रद्धा और भक्ति के साथ की गई आराधना में बहुत शक्ति होती है। मानो तो देव, नहीं तो पत्थर। प्रभु की मूर्ति तो पत्थर की ही होती है, पाषाण की ही होती है, लेकिन भक्त के भक्ति के भाव से उसमें प्राण प्रतिष्ठा होती है तो प्रभु विराजते हैं। कहते हैं ना कि मूर्ति तो पत्थर की है, तो पत्थर की मूर्ति में ही तो जान कौन ला, लाता है, इंसान ही तो लाते हैं, और अपनी भक्ति और भाव की वजह से ही है। तो बोलिए हनुमंत लाल की जय, बालाजी सरकार की जय। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much full watch करने के लिए।